करम को समझो, करम का मतलब ये नहीं है कि तुम कहिए जाकर कुछ करो, करम का सिर्फ ये मतलब नहीं है कि अगर किसी तरह का काम करना, अगर मैंने इस चीज़ को ऐसे उठाया, तो ये भी करम ही हुआ, अगर मैं बैठा हूँ और कुछ ना कर रहा हूँ, कोई मुमेंट के तो वो भी सुख्ष में रूप से करम ही हुए ना, चाहे सपने में है, लेकिन फिर अध्यत्मिक लोग तो ये भी कहते है कि ये जो तुम जी रहे ये भी सपना है, तो फिर तुम सपने में जो कर रहे हो, वो करम क्यों नहीं? सवाल ये है कि अगर गुरहतारों का इतना ही प्रभाव है, जैसे कि कहा जाता है कि सब नसीब पर है, सब नसीब में है, सब नसीब में है, तो फिर हम क्या करें? करम कहा बचा, और अगर अध्यत्मिक लोगों को तुम सुनोगे, तो लोग कहते है कि भाई करम ही सब कुछ है जो कर्म तुम करोगे उसके हिसाब से ही तुम्हारा जीवन बनेगा, तुम्हारे कर्मों की हिसाब से ही तुम्हारे पूरे जीवन का चैन होगा, तुम्हारे कर्मों की हिसाब से ही तुम्हारा भविश्यताय होगा, यह सारी चीजे, यह सारी बक्याली बाते हमने बच्पन से और इसका जो सबसे बेसिक सवाल मुझे तक आता है हमेशा वो यह आता है कि हम तो अच्छे ही करम करते हैं फिर हमारे साथ पुरा लिए हम तो सब कुछ अच्छा करते हैं हर किसी का अच्छा करते फिर मेरे साथ क्यों समस्य ले इसका जवाब मैं कल दे जो कर्म को समझो कर्म का मतलब ये नहीं है कि तुम कहिए जाकर कुछ करो कर्म का सिर्फ ये मतलब नहीं है कि अगर किसी तरह का काम करना अगर मैंने इस चीज़ को ऐसे उठाया तो ये भी कर्म ही हुआ अगर मैं बैठा हूँ और कुछ ना कर रहा हूँ, कोई मुमेंट के बगेर बेब, लेकिन मेरी सासे चल रही है, तो ये भी कर्म ही हुआ, ये मेरा बैठना भी कर्म ही हुआ, और साथ ही साथ मेरे भीतर चलने वाली गतिविधिया भी मेरा कर्म ही हुई, कर्म को सिर्फ इस तर सवाल यह है कि तुम अगर कुछ ना भी करो और एक जगह पर बैठे भी हो तो भी तो करम हो रहे सवाल यह है कि तुम्हारे भीतर चलने वाले विचार जिस तरह की एक तरह के करम ही निर्मित कर रहे है उसका क्या याद करना जब कोई तुम विचारों में होते हो तो जीने भी लग जाते हो इमाइजिन भी करने लग जाते हो तो वो भी सुक्षमरूप से करम ही हुए ना चाहे सपने में है लेकिन फिर आध्यात्मिक लोग तो ये भी कहते हैं ये जो तुम जी रहे ये भी सपना तो फिर तुम सपने में जो कर रहे हो वो करम क्यों नहीं अगर ये जीवन जो चल रहा है ये जो शरीर जो चल रहा है दुनिया के हर जागूरत इंसान तुम से चीक चीक कर चिलाता है कि ये सब मिथ्या है यह है ही नहीं जो तुम समझे बैठे वो है ही नहीं सच्चा ही कुछ और ही है और अगर सच्चा ही कुछ और है तो अब मैं जो कर रहा हूँ अगर वो सपने में है अगर ये करम मुझ पर काम कर रहे है तो मेरे सोचे हुए चीजों के द्वारा मेरे इमेजिनेशन में जो मैं क कर रहा हूँ वह भी तो करम ही हुए तो क्या उसका इफेक्ट मेरे बॉड़ी पर नहीं होगा और यहीं पर पूरा का पूरा तुम्हारा जीवन पर ग्रहतारे सौ परसेंट तुम्हारे जीवन पर काम नहीं करते हैं जैसे मैंने परसो की दिन एक्स्प्लेन किया कि यह 50-50 परसेंट ही लेना यह 50-50 परसेंट इस तरह से है कि तुम्हारे घर पर आने वाला सप्लाय और उसका किया गया यूजेज तुम्हारे जीवन में ऐसा नहीं है कि त आलू की सबजी खाऊंगा या फुलकोबी की सबजी खाऊंगा ये कोई ग्रहतारों को काम धंदे है की नहीं इसको इतना नीचे मत गिरा देना कुछ लोग होते हैं जो उठने के साथ अपना भविश्य बढ़ते हैं सुबह और देखते कि आज का आज का दिन मेरे लिए कैसा इसको कहते है अतिशय योगती इसे कहते है पागलपन इसे कहते है उन लोगों के द्वारा इस तरह की अफवाय फैलाए गई जो इस चीज को जानते है और चाहते है कि तुम बार-बार उनके पास आओ ताकि बार-बार कोई नई समस्य निकले और बड़ी-बड़ी चीजों के साथ वो तुम्हें परिशान कर सके किसी भी ग्रह तारे का जो प्रभाव है वो एक समय के लिए है हां उसमें दशाय है एक बड़ा ग्रह उसके नीचे महादशा दशा उपदशा इस तरह की चीजे आती है लेकिन वो डिफिनेटली घंटे और मिनिट के हिसाब से नहीं आ सकते हैं उसमें अगर यह हो कि उस एनर्जी में ऐसा कुछ है कि जो तुम्हारे शरीर को तकलिफ दे सकती है तो तुम पाओगे कि हां उस वक्त किसी तरह की शारेरिक तकलिफ तुम्हें हो उसका परिणाम भी होगा कि कितने प्रमान में होगी सिर्फ चाती दुखेगी या हाट अटाक आजएगा और अगर हाट अटाक आए तक तो कितने बड़े प्यमाने पे आएगा मौत होगी या बच्चा होगी इसका भी उस एनर्जी के हिसाब से तुम अंदाजा लगा सकते लेकिन यह definitely इतना नहीं जाता कि हर मिनिट और गंटे के हिसाब से आप चीजे चले और यही पिर तुम्हारा free will आता है क्योंकि हर मिनिट के हिसाब से तुम अपने free will में बदल से इसे ऐसे ही देखना जैसे विज्यान में चार मेन फोर्सेस है एक है ग्रैविटी और इलेक्ट्र मैगनेटिजम यह हम सब जानते हैं गुर्द्वाकर्षन और पृत्वी का मैगनेटिजम चुम्बकिय तक यह जो चीज़े हैं यह छोटी चीज़ों पर काम नहीं करते हैं इसका मतलब यह नहीं है कि अगर छोटा सा कंकर में छ थोड़ू तो उस पर ग्रैविटी काम ने करेंगे ना ना इस उर्जाओ का उपयोग ब्रह्माण डिया स्तीती को जानने के लिए जाधा आसानी से होसा लेकिन अगर छोटे से चोटे अनू रूप में अगर मुझे देखना है तो दूसरे दो फोर्सेस काम में आएंगे वह जो है वीक नुकलियर फोर्स और स्ट्रॉंग नुकलियर फोर्स जानने वाले यह जानते है कि ग्रैविटी से भी जाधा कई गुना ताकत वर यह छोटे से यह अनू के लेवल पर काम करने वाले वीक और स्ट्रॉंग नुकलियर फोर्स जो है यह अनू के लेवल पर मतलब तलो पर मतलब तुम्हारे तलो पर तो अब तुम्हारा जीवन तुम्हारे हाथ और अगर इन बाहर की एनर्जी को देखना है तो सेट्रोमैगनेटिजम और ग्रैविटी के रूप में लेखना कि अब इसका तुम कुछ नहीं बदल सकते यह तो चल रहा है लेकिन अब अगर मैं तय कर लो कि मुझे यह करना है या यह नहीं यह तो मेरी तय की गोई जूज है यह मेरे तो इसे फिप्टी-फिप्टी रूप म को जीत ले अध्यत्मिक जुरुष्टिकों से ऐसे कुछ बड़े बन जाएंगे अपने जीवन में कि बस पूरी दुनिया उनका नाम निकाले या तलवार लेके पूरी दुनिया के दुनिया पर राच करे मतलब क्या है पॉसिबिलिटी दोनों है एनरजी दोनों के लिए द कारन नहीं ग्रहतारों ने डेफिनिटली उन्हें वह उर्जाय दी कि वह दोनों पॉसिबिलिटी में ग्रो कर सके लेकिन यह दोनों पॉसिबिलिटी में एक पॉसिबिलिट को चोनना तुम्हारा और यह दोनों तरह से होता है यह तुम्हारे भीतर से भी होता है और बाहर स साथ साल में तुम्हारे सामने एक नई चीज रखती है, अब मैं तुमसे कहूंगा कि तुम्हारे उमर जो भी हो थोड़ा पीछे अपने जीवन को याद कर, एक बच्चा जब साथ साल का होता है न, तब उसके जीवन में पहले बार चेतना की लहरा आती है, यह जो चेतना की लहर है हर यह साथ साल का इसमें डिफरंस होता है, जैसे सूरज पर होता है, हर ग्यारा साल में सूरज में आन्वी इस्पोर्ट होते हैं, उसी तरह से तुम्हारे भीतर भी हर साथ साल में एक तरह की उर्जा बनती है, अलग ही, कि तुम अपने जीवन को बदल दो, तो तु इंडर्जिलिटी का फील बड़ा, इसलिए हमारे यहाँ पे ना पुराने लोग जो थे वो कहते थे कि गुरु बना लो, साथ साल की उमर में गुरु बना देते थे, गुरु कुल में जाने का समय साथोय साल, साथ साल के बच्चे को ही गुरु कुल भेजा जाता था, साथ स से उसके बाद 14 साल में ऐसा होता है एड़े जो फोटीन तुमारी कामवासना जनरेट हो दो उसमें दो शाखाय है एक तो तुम कामवासना में उतर जा जैसे कि आज हो रहा है बच्चों के हाथ में मोबाइल लग दे वह ऐसी चीजे देख रहे हैं जो उने देखनी नहीं चाह रहे है कि वासना उसी दूर ब्रह्मचारे का इतना ही मतलब है कि अब वो खुद के भीतर स्थीर हुआ अब उसने खुद की करो अपने 20 साल की उमर में हुआ होगा ट्यू कर लूँगा, ऐसा कर डालूँगा, ऐसा कर डालूँगा, दुनिया को जीत लूँगा, यह भी दो है, एक तुम दुनिया में रस्पूर्न हो जाओ, तुम सपनों में डूब जाओ, और दूसरा तुम अपने में डूब जाओ, तुम भीतर की स्तीरता में डूबो, या बाहर की स्तीरता में, अस्तीरता में, ये चुनाओ तुम्हारे हाथ में, तुम यही पाओगे, कि at the age of 21, से लेकि 28 तक, बहुत सारे बच्चे, राजकारन में जाएंगे, नया बिजनेस खोलने की कोशिश करेंगे, सौ चीजों को करने की कोशिश करेंगे, उन्हें लगे का न अपने जीवन में experience करोगे, at the age of 28, maximum लोगों की शादी हुजए, 28 के बाद, क्योंकि 28 साल के उमर तक आते आते, उन्हें अभीतर से ये पता चलेगा, कि बड़ी-बड़ी बातों में कुछ ना रखा, पहले अपना घर लो, जॉब कर लो, छोटा-मोठा कुछ भी, बात का ब बाद में रेखेंगे बाबा, ये बड़ी-बड़ी कंपनियां का अभी के लिए थोड़ा सा, परिवार होगे, थोड़ा वो बनाने की चेश्टा में लगेगा, वो ट्राय करेगा कि ये दोस्तों सब देख लिया, अब थोड़ा सा, थोड़ा स्तीरता पालू अपने जीवन में, क्यों? क्योंकि अब उसके शरीर को ये समझा कि उर्जाय कम हो, एट डेज ओफ थोड़ी-फाइव होगा कि तुमारे शरीर की 20-25% आफ एनरजी लूस कर जाएगी, 35 साल की उमर में, तुम कहते भी हो कि 21 और 22 साल की उमर में तुमारा शरीर जिस तरह से था, 35 के बाद थोड़ा सा कमजोर होना शुरूगा, तुम पाओगे कि 35 से लेके 42 तक तुम्हा दुनिया वर की बिमारिया लगी, तुम्हें BP, शुगर या इस तरह की तकलीफ, या specially psychological, क्यों? क्योंकि 35 साल आते आते जब तुम्हारी उर्जा कम होने लगेगी, और तुम्हें ये पता चल करने की कोशिश करेगा, उसके उसमें वो घुमता रहेगा, लेकिन जैसे उसने ये जी लिया और उसके भीतर का 35 साल का चक्र खोल गया, अब ये 35 साल का चकर ने उसके आदी उर्जा, थोड़ी सी उर्जा गमा दे, अब वो थोड़ा सा भीतर से धिल जाएगा, अब वो चा करेंगे, या पॉलिटिकली एक्टिव हो जाएगे, बहुत बड़े पैमाने पर, क्योंकि अब वो जानते कि फैमिली थोड़ा से सेटल डाउन हो जाएगा, अब वहारी चीज ऐसी दिख रही है, आध्यत्म कहता है कि ये भीतर की बात, ये जो भीतर चक्रों में बदलाहट हुआ, ये भीतर ने जो चक्रों को फेका, उर्जाओ को, उसके कारण ये तुम्हारी प्रतिक्रिया है, और कुछ है, बाई दे एज ओ फोटी टू, टू फोटी नाइन, तुम पाओगे, तुम बड़े तकलिफ में हो, क्योंकि ये जीवन भर, ये पैतिस से फोटी टू की में तुमने चाहा कि दुनिया तुम्हारी सुने, और कोई सुनने रहा, तुम भी खुद की सुनने रहे, तो ये फोटी टू से फोटी नाइन का उमर जो है न, ये इनसान के लिए बड़ी तकलिफ देने वाली है, वो साइकोलोजिकल एरर में चले जाएगा, वो समझे नही और कोई पर आया, ऐसी स्तिती में हो, दुधा मन स्तिती में अटक है, और फोटी नाइन के पास ऐसा होगा कि तुम्हारी आधी उर्जा तुम्हारी शरीर को छोड़ दे, हाफ एनरजी, और तुम पाओगे कि आफ्टर फिप्टी न, आफ्टर फोटी नाइन स्पेशली, ल जिन लोगों के साथ जीवन में जगड़ा, जिन लोगों के साथ उसकी समझ साथ, रहे थी एक लंबे समय तक, उसने खा कि जान दो, जीवन है कितना, आप क्या है, बुड़े हो गए, कुछ गलतिया उन्होंने की, कुछ गलतिया हमने की, है तो भाई ही, है तो रिष्टेदार ही, है तो है, जाने दो फलाना, यह बड़ी-बड़ी बाते करके, वो पाएगा रिटार्ड आदमी अकेला कभी गुमने नहीं जाएगा, वो गुरुप बना के जाएगा, वो कहेगा नहीं सुबह जाना, अकेला नहीं जाना, चलो चार-पाश लोग जाते हैं, लेकिन वही 21-28 साल का बच्चा जिम जाने के लिए अकेला निकल पड़ेगा, हाँ वो आदमी अगर किराना भी लेके जाना है, तो कहीं नहीं किराना चल लो तो, चलता का सांगा, तीत परन्त जाओ नियो सोबत, दरह याद कर, यह हो क्या रहा है, और यह जो चीज है करीब करीब हर किसी के साथ से, अब इन हर 7 साल में जीवन तुम्हारे सामने मौके दे रहा है या तो तुम बाहर के जीवन में लिफ्थ हो जाए, या भी मैं तुमसे कहता हूँ कि 35 साल का जो मौका है नो बहुत इंपोर्टन है, बहुत इंपोर्टन है, वो इंपोर्टन है इसलिए क्योंकि अब तुम्हारे शरीर की उर्जाय कम होना शुरू है, इसके पहले ऐसा नह उसके पीछे पागलपन में अगर तुम और पढ़ोगे तुम पाओगे कि यह आगे कि जो साल नहीं वैसी जाएगा अभी जैसे मैं बताए और दूसरा है कि अब तुम कहो कि बाहर से तो मेरा सब कुछ चली रहा है बराबर से, मैं अपना जौब भी कर रहा हूँ, अपने जीवन को भी अच्छे से जी रहा हूँ, लेकिन इस जीवन को जीते जीते, 35 की उमर तक आते आते मैं ये समझा कि बाहर करने से कुछ ऐसा नहीं मिल रहा, जो मैं चाहता हूँ कि बिले, तो हो सकता है कि भीतर कुछ, थोड़ा भीतर भी काम कर, 35 साल तुमने दे दी हैं दु बारे हो, सही निबारे हो, अब उसको कौर, जो तुम करना चाहते हो, दुनिया से जुदा, वो क्यों करना चाहते हो, एक बार सोच बे ले ला, तुम कुछ ऐसा कर गुजर जाना चाहते हो, कि लोग तुम्हें कहें वा, लोग तुम्हारा स्वरन अक्षरों में नाम लिख और कुछ नहीं है ये सब लोगों की भलाई वलाई ये सब बाते हैं कौन किसकी भलाई कर पाया सिर्फ वो जिसने खुद को जा क्योंकि सामाजी संस्काओं के नाम पर क्या हो रहा इस देश में मैं तुम्हें बताने की जुरूरत है कि निरुपोमा रॉय जैसे लोग ऐसे बह बहुतने आड़ा वर्षा पहले बिजवीजी सरकार आले आले बेपावरती ने कि समानते हग्स तुटता देवा कि आमिर खांचा बाय कोनी बयान देल होते देचाओ कि इन टोलरेंस तो यह बाते करते निरुप हमारा रॉय जैसे लोग इन ताल्लारेंस मेधा पाटकर है कि बड़ी समास चेवक बनती है जरा उसके फंडिंग कहां से आ रहे हैं यह सब जानते आए भी सब यह लोग कभी नहीं दिखेंगे तुम्हें लेकिन जैसे कुछ कुछ हो रहा हो यह अपनी पूरी की फौरी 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 फौर लेके फौर जाए ना कुछ गलत हो रहा है तो जो नर्मदा बचाओ चला तब भी नहीं डूबी उसके बाद में वह सरदार पटेल का जब स्टैच्यू खड़ा रहा तब भी उसने कुछ आंदोलनवांद करें कि यह मर जाओं और डूब जाओं मरी नहीं मरी नहीं लेकिन बाते हैं यह चीज़े करने के लिए पैसा का से आता है और फिर हुआ क्यों नहीं कुछ अब यह लोगों को जिसने उनमें पाने में खड़ा कर दिया क्या हुआ यह समाज के दुश्मन कुछ ही ऐसे लोग हैं ज उजिने सैलूट करने का दिल करता जैसे कि आम्टे हैं आम्टे बाबा आम्टे थे उन्होंने कुछ सच में अपने जीवन में ऐसा काम कर गए कि जब तुम उस काम को देखोगे तुम कहोगे कि भाई आदमी किसी भगवान से का उनके जो लड़के भी है प्रकाश बाबा आ जैसे जो लांचन इस पूरी की पूरी सामाजीक व्यवस्ता की चक्कर में इन्हें क्या चाहिए इन्हें बस पॉब्रिसेट जाए इन्हें कोई लेना देना निए अपना काम बनता भाड में जाये जनता यह किसी पॉलिटीशन से कम नहीं है तो जादा सामाज सेवों के बी अब रही बात जोति शास्त्रे तो हम यह कहेंगे कि जिस तरह से बाहरी ग्रह तुम्हारे शरीर पर काम कर रहे है उसी तरह से जो एनरजी तुम्हें भीतर से जीवित रखे है वो भी तुम्हारे शरीर पर उसी तरह से काम कर रहे है अब जो भी मैंने तुमसे कहा साथ साथ साल का अगर तुम अपने जीवन में उसी ठोड़ा लगा के देखो तुम पाओ कि ये बंदा बात सही कर रहा हो कि नहीं है ये चीज हर किसी के अपने जीवन के अनुभाव की है येसे किसी वज्यानी कुरावी की ज़रूरत नहीं है है और यही पर तुम्हें चांसेश मिलते ह तुमने चार लड़के देखी शादी के लिए अब चुनी तो तुम नहीं अब चुनने के बाद क्या होता यह सब को बता है कि तुम किसी के नाम पे बंबाटा ना करो इसलिए घर वाले भी बड़े होश्यार होते हैं मतलब सब कुछ अगर भगवान है भी है अगर सच में स्वर्गों में जोड़्याता होती है तो भगवान के जितनी 서 Fourier अगो ही निकर प्टि यह संत्रादाय में भगौन कितना मानता है कि जाती जाती में जाती के जाती में भगवान है या क्या है और भगवान है जो निसवर्गों को निर्मित कर रहा है या बैटरिमोरी की शादी चला है स्वर्ग में चल क्या रहा है अपसराय नाच रही है या मदीरा बट रही है या स्वर्ग पाप की पुन्याई ही हो रही है या ये शादी की जोड़े बन रहे है हो क्या रहा है लेकिन सामाजिक गति विदिया है ये प्रोटेक्शन शील्ड है भगवान के नाम पे डाला रहा है तुम भी जानते हो कि जिस तरह की शादी तुम्हारी चल रही है जिसने जोड़ी अगर उसने कहा क्या मैंने किया तुम मारोगे उसने मारोगे कभी ना कभी ऐसा होगा कि उसको पकड़ के एक दोगी की साल ले जिन्दगी बर की दुश्मन ही निकाल ले मेरे साम ऐसा काम कर गया रहे तुँ दुश्मन भी ना करे ये तो तुम भी जानते हो लेकिन अगर तुम देखना जरा अगर सब कुछ अच्छा रहा हो ऐसे कुमेंगे मिच के लग मैं नहीं किया इनकी लड़के थी उनका लड़का था सोचा बहुत अच्छे लड़के बता दिया कर आनन दी जगुरा ले बगा आपलेल काई नहीं बाँ सगे जना सुखा न रहा हो यह उड़स आपलेल पाई जाए ये बात कैसी करेंगे कि अपने को कुछ नहीं है सब अच्छे से जीए आनन से जीए अपने को चाहिए लड़का अच्छा था लड़के हम तो माध्यम बने ये माध्यम डालना पड़ता है क्योंकि अगर कुछ गड़बड हो गई तो लोग इसको ठोके गए तो ये पिटने से बचने की भगवान पे डाल दो और बच जाओ ये भगवान के नाम की प्रोटेक्शन शील्ड है और कुछ नहीं तो जो लड़के है तुम देखने काई थे बाई चूस तो तुम नहीं किया और जो गति विडिया तुम भोग रहे हो तो तुम्हारी अब क्योंकि तुम समझ नहीं बार है कि हो गया रहा है तो तुम गर्वाई ये मेरा नसीब इससे जुदा कुछ है फिर तुम नसीब के साथ तोल दे अगर तुम कोई बिजनेस करो और उसमें फेल हो जाओ तुम कहोगे कि ये तो नसीब है और अगर चल जाए तो कहोगे बड़ी मेहनत ली बड़ा हाड़ वर्क किया ऐसी बड़ी-बड़ी बाते करोगे तो अपनी असफलता को नसीब मत बना ले और अपनी सफलता को अपनी मेहनत की चाबी मत बना ले इतना है समझ लो कि तुम्हारे ही तुम्हें जॉब लगेगा ये तुम्हारे अगर पत्रिका में है और फात्रिका में थोड़ी है उशनी चंद्र हो इंफोसीज कॉंग्मी जैंट नाम थोड़ी डालके भेजे तुम्हेरे इसमें आप तुसी दित उसने कुछ पैकेज थोड़ी नीचे डाला कि नहीं नहीं इस company में इतना package ऐसा थोड़ी होता है भाई उसमें इतना ही होता है कि इस समय के दौरान इस इंसान को आए की व्यवस्ता हो जाएगी इसे नोकरी लगेगी इस दो तीन चार मैंने कि अब वो आये किस company में लग रही है कितनी है यह तुम जानो उसमें क्या यह तु की में इसे कपड़े पहने और कर मैं नंगनव है बैट जाओ कि या कर मैं इसी कपड़ों को गंदगी करenteं और खुद पहन लो तो क्या मैं कहूंगा कि नसीब के साथ मेरे पड़े बदल रहे हैं तो यह मेरे बाल बड़े मैं काटके आया तो क्या तुम यह कहोगे कि नई न यह तो आज कुछ ग्रहतारों ने कुछ काम किया होगा कि मैं जा के बाल कटा रहे बहुकुफ हो गये तो थे बहके बहके बाते लिए घर में बेनने वाली जो सबजी अगर जल गई और तुम्हारे पत्मी ने कहा आज मेरे घरतारे ठीक नए इसलिए सबजी जली कैसी गाली मा पातनी हुआ लेकिन जैसे तुम्हारे चाबी गिरने लगी जो क्या आ नसीब नसीब के खाई तो अपने हिसाब से चीजों को यूजस करना छोड़तो पहली तो तुम्हारे निरनए तुम्हारे अपने नसीब कऊ उस music कोई परिनाव नहीं है हां नसीब यह करेगा कि वो कहरेगा कि इस चार छे पाच मेरे में इस इंसान की शादी होने की योग है शादी हो सकती है यह शादी होगी कौन सी होगी तुम जानो भाई वहाँ पर भगवान भी रिसने लेता तुम तुम्हारा देख भाई बहुत भगवान भी नहीं का कि लुए मेरी इसम्हिवाया लगेगी यह बता है जा सकता लुए किस कमपणी में लगेंगी कान से पेकेज पर अस्ते पागल होंगे हुआ जो अगर मेरा शेरीर ऐसा है और मैं अगर नहीं कर रहा हूं हुआ जैसे कि मैं हूँ अगर मैं व्याम नहीं करूगा तो मैं तो और फैलते जाओंगा और मैं ग्रहतारों नसीबिया तो तो तुम मुझे गाली मारोगे बराबर मारोगे कि नहीं तुम तो यह बोलोगे कि पागले अगर मैं खाता ही जाओ और फैलता ही जाओ खाता ही जाओ और फैलता ही जाओ और मैं कहो कि नहीं नहीं यह तो ग्रहतारों ने कांड़ गिया मेरे साथ का लिमें तो तूमकल कारियाल सी अट्रवायम कर डोड़े यहां से उट के उपर बैठार ओपर सू चुट के नीचे बैठाओ इस बहुत वलो कि तूं एं questi और विचा दोस्तनों रोज मेर को आवड़ थोड़ा से बैदेगे चल थोड़ा वो थोड़ा रहां आए वो कहा ने गाया से जैडिने टरेट्मील पर फेड में पर चलिंगे क्यों नहीं चलिंगे थिद्धतर। थोड़ा mood होने दे बिद आप से में उसे यह काऊंगा कि थोड़ा ग्रहों का थोड़ा सा तालमिल वैट ने दे तो चले। तो जो हात में मिलेगा उसको फिक के मेरे को मारेगा हो। यह निरने मेरा है यहाँ पे कोई ग्रहत आ रहा नहीं है बीच में यह मेरा आलस है कि मैं कर नहीं रहा हूँ अगर मुझे कोई शाररिक तक्लीफ है अगर मुझे शुगर है और मैं अगर शक्कर खाही रहा हूँ और बाद मैं हॉस्पिटल में मिलू और मैं कहूँ कि नहीं ये मेरा नसीब था कि मैं ऑस्पिटल में आ जाओ, तो ये बेवकुफी है, और वही अगर मैं शरीर का थोड़ा ख्याल रखो, शुगर को कम कर दू, मेरी तबियत अपने से अच्छी रही, ये मेरा करम, तो करम में और बेवकुफी में बहुत थोड़ सपलाई है, वो चाही तुमारे हाथ में ना हो, लेकिन सपलाई कितना भी हो, किस एक्विपमेंट को यूस करना है, तुमारे हाथ में, पूरी तरह से तुमारे हाथ, और रहे, समझे, तो बबलू, अपने नाकारा पंती का उपाय, अपने जोतिश या अपने नसीद को मत द क्यूंकि तुमने अपनी personality को create नहीं किया क्यूंकि तुमने अपने पर काम नहीं किया इसलिए तुम उन समस्याव से जा रहे हो जो तुम आद जा रहे हो कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो पहले ही अपने पर काम करना शुरू कर, वो कहते कि नहीं, अगर मुझे कुछ बनना है तो मुझे पढ़ना होगा, मैं चार किताबे पढ़ूँगा, सोशली किस तरह से बिहेव किया जाता है, वो मैं समझूँगा, किस तरह के कपड़े डालने किस तरह की बात करनी है, क्या सही, क्या नहीं, क्या यह मैं पढ़के जाओंगा, यह तुम्हारा अपना चुनाओ, इसे नसीब पर मटाल, कोई किताब मेरे हाथ में लगी और मैंने उसे पढ़ डाली, और मैं यह कह वो यह तो नसीब था कि मैने किताब पढ़ी, तो तुम वाले जग्ड़े को भी नसीब पर टाल देना कि आज हमारे ग्रहतारे कुछ अलग है इसली जग्ड़े उरा तुँ काजी न को करू कि असा कहते हो गया कड़ा भन्टे हो कि नहीं वंटा कि नहीं कि नहीं कुछ नशीब फश्चिब तो एक बार ट्राय करना पत्थी पत्नी के तुम्हारे जगडे हो ज़े तो इतना है कर देना कि आज के गरहतार है इसे इसलिए हम जगड़े निश्चिंदरा और जगड़ा बढ़ेगा न भार खाने में नमक जारा हो जाएगा तीक है समझे तो free will पूरी तरह से तुम्हारे हाथ में है हाँ उसका कितना फल मिलेगा यह नसीद रहा क्यों क्योंकि वो energy है जितनी तुम्हारे आसपास चलने वाली उसी के हिसाथ से तुम्हारे कर्ब को मेहनत मिलेगे ऐसा बहुत बार होता है special elections में होता है बहुत से लोग खड़े रहते हैं हर किसी के ग्रहतारे अच्छे भी होते हैं लेकिन कोई एक जीच जाता है अब इसमें दोनों चीज़ा एक तूसका नसीब था ही और दूसरी चीज़ यह है कि उसने जो planning मैं तुमसे कहूँ कि अगर किसी बच्चे का फूरा का फूरा chances से वो UPSC crack कर ले और उसने खाँ भाई अपने नसीब में लेखा UPSC crack कर आप क्या पढ़ना है यह जिन्दगी में नहीं हो पाएगा और कोई महनत ले रहा है कुद को improve कर रहा है कर रहा है और उसकी योग भी है वो बन जाए दोनों ही चीज़े important है करम भी important है नसीब में दोनों 50-50 के रूप में देखना पूरी तरह से नहीं